सैटलाइट कॉलिंग के आने के बाद क्या बंद हो जाएंगे मुबाइल टावर जाने पूरी डिटिल्स सैटलाइट कॉलिंग एक ऐसा फीचर है जिसकी मदद से यूजर्स बिना मुबाइल नेटवर्क के भी कॉल कर सकते हैं यह सर्विस रिमोट एरिया में उप्योगी साबित होगी एपल इस सर्विस को लाँच कर चुका है जिसमें यूजर्स रिमोट एरिया में अपने परिजन और दोस्तों से कनेक्ट कर पाएंगे अतरिक वाइंड माई एप सेटलाइट कनेक्टिविटी फीचर का इस्तमाल करके लोकेशन भी दूसरे यूजर्स तक शेर कर पाएगा सेटलाइट कॉलिंग तकनीक जल्दी कॉमन हो सकती है इसके बाद दुनिया भर में मौजूद कई लोग इस तकनीक का फायदा उठा सकेंगे दरसल सेटलाइट कॉलिंग का फीचर बिना नेटवर्क कनेक्टिविटी या वाइफाई सपोर्ट के काम करता है इस तकनीक पर से एपल ने बीते साल परदा उठाया था ऐसे में सवाल उठता है कि क्या फिर सभी मुबाइल नेटवर्क टावर हड़ चाएंगे आईए डेटेल में जानते हैं इसके बारे में दरसल मीडिया रिपोर्ट में सामने आया है कि एपल कंपनी का पार्टनर संकेत दे चुका है कि सेटलाइट पावर पर काम करने वाली कॉल्स और इंटरनेट सर्विस का विस्तार किया जा सकता है यह जानकारी अमेरिकी के रेगुलेशन फेडरल कॉम्निकेशन कमिशन यानि एफसेसी को दी गई एपल पेश कर चुका है यह फीचर दरसल एपल ने बीते साल सितंबर के दौरान अपना लांचिंग इवेंट आयुजित किया था इस इवेंट के दौरान कमपनी ने पहली बार आईफोन 14 सीरीज के लिए सैटलाइट फीचर का एलान किया था यह फीचर एमरजेंसी SOS सर्विस है एक बार आईफोन 15 सीरीज के साथ भी फीचर दिया गया है